नमस्कार दर्शकों, indiafirst news के एस्ट्रोलॉजी फर्स्ट में आप सभी का स्वागत है। आइए कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं आज का पंचांग। 28 सितंबर 2018 शुक्रवार का आज दिन है। भरणी आज नक्षत्र है, तृतीया आज तिथि है, लेकिन जो श्राद्ध होगा आज चतुर्थी का श्राद्ध होगा। अब देखते हैं आज आपका दिन कैसा रहेगा। सबसे पहली राशि मेष। मेष राशि वाले व्यक्तियों के लिए आज योग बहुत अच्छे हैं। आपको व्यक्तिगत सफलताओं की दृष्टि से देखा जाए तो उत्तम लाभ की प्राप्ति होगी। और मैं भी आपसे यही कहूँगा कि आज अपने कार्यों को ही प्राथमिकता दें, दूसरे कार्यों को करके या दूसरे की जिम्मेवारी लेकर समय को व्यर्थ नष्ट न करें। आज आपका दिन और भी अच्छा रहेगा। घर में जब आप निकलें तो दाहिना पैर पहले बाहर करें। वृषभ राशि वाले व्यक्तियों के लिए ग्रह योग वैसे तो खर्चीले हैं, लेकिन आज कुछ अच्छा भी करने वाले हैं। आज आपकी सोच बहुत पॉजिटिव है और उसके माध्यम से कई लोगों में सुलह कराने की स्थिति आपकी बन सकती है। बीच बचाव की स्थिति में आप रह सकते हैं, उसमें आपको फ़ायदा भी होगा और आपका मन भी लगेगा। और वैसे कार्यालय के क्षेत्र में यदि आप किसी भी काम को कर रहे हैं तो वहाँ आपको अच्छी सफलताओं की प्राप्ति होगी। आज आप मेहनत करते हुए भी तरोताज़ा बने रहेंगे। दिन की शुरुआत यदि सूर्य नमस्कार से की जाए तो और भी अच्छा होगा। मिथुन राशि वाले व्यक्तियों का बहुत अच्छा दिन है और मुझे लग रहा है आज कोई अच्छा मार्गदर्शन आपको मिलने वाला है और उसके माध्यम से उत्तम लाभ के योग बनते हैं। आज आप प्रसन्न भी रहेंगे, काम भी आप अधिक करेंगे। कुल मिलाकर जब योग ठीक हो तो लाभ अच्छा होता है। तो जिस व्यक्ति से आपको मार्गदर्शन मिल रहा है उसे मिठाई अवश्य खिलाएं। कर्क राशि वाले व्यक्तियों के लिए योग अभी दो दिन और अच्छे हैं, आपको बहुत अच्छे लाभ मिलेंगे और वैसे नए जो लोग मिल रहे हैं इनके माध्यम से भी अच्छे लाभों की प्राप्ति होगी। आज आपके अंदर कुछ ना कुछ ग्रहण करने की क्षमता में वृद्धि कर लेनी चाहिए। जो लोग कुछ बोल रहे हैं उससे थोड़ा सा अधिक सुने, अपना कम बोलें, दूसरे व्यक्ति का आप अधिक सुने। ये दो दिन आप प्रक्रिया को अपनाएं, बहुत कुछ अच्छा हासिल करने वाले हैं। अधिक बोलने से आपकी बात को तवज्जो भी नहीं मिलेगी और आपको परेशानी भी होगी और सुनने से आपको बहुत अच्छे लाभ मिलेंगे। आज आपका दिन अच्छा रहे, अपने भगवान के दर्शन करके घर से बाहर जाएं। सिंह राशि वाले व्यक्तियों के लिए योग अच्छे हैं। वैसे अभी आपके पाँच दिन अच्छे हैं और पाँच दिन आपको विभिन्न प्रकार के लाभों की प्राप्ति होगी। और विशेष रूप से आज का जो दिन है कुछ प्लस माइनस रिजल्ट्स दे रहा है। दोपहर तक आपका समय अच्छा है, दोपहर के बाद थोड़े से आप तीन घंटे परेशान रहेंगे, फिर आपका समय अच्छा आएगा और सायंकाल के बाद पाँच दिन आपके अच्छे होंगे। आज आपका दिन अच्छा रहे उसके लिए अशोक का या आम का पत्ता आपके आसपास हो तो उस पत्ते को रखें, बेहतर होगा। कन्या राशि वाले व्यक्तियों के लिए ग्रह बहुत अच्छे हैं।
आज आपको सफलताएँ भी मिलेंगी, आपके माध्यम से दूसरे लोगों के काम भी बनेंगे और आज आप कुछ नए प्रैक्टिकल करने वाले हैं, उसमें भी आप सफल होंगे, लेकिन खर्च अधिक ना हो इसका थोड़ा ध्यान रखें। आज के दिन की सफलता के लिए घर में देवी जी के दर्शन करें। तुला राशि व्यक्तियों के लिए आज दिन अच्छा है। खुशखबरी का दिन है और परिवार में मांगलिक कार्यों के आने का दिन है। यदि कोई मांगलिक कार्यों की चर्चा चलती है तो उसमें आपके माध्यम से लाभ मिलेगा और परिजन यदि आपसे कोई बात करते हैं या परिजन कोई जिम्मेवारी दे रहे हैं तो उस जिम्मेवारी को सहर्ष स्वीकार करें, मना नहीं करें, अन्यथा आपकी बात भी बिगड़ेगी और आप जिस कार्य को बहुत अच्छे से कर सकते हैं उससे भी आप वंचित रह जाएंगे। आज का दिन और भी अच्छा रहे उसके लिए उबले हुए चावल पक्षियों को अवश्य डालें। वृश्चिक राशि व्यक्तियों का बहुत अच्छा दिन है, उत्तम लाभ मिल रहे हैं, कई प्रकार के कामों को आप आसानी से कर भी रहे हैं और बहुत सारी चीज़ों से आप प्रभावित भी हो रहे हैं, लेकिन जो काम आपको करना है उस काम में थोड़ा सा मन लगाकर करते रहें, सफलताएं अच्छी मिल रही हैं और दोपहर में आलस्य का त्याग करें। आज के दिन को अच्छा बनाने के लिए अपने मन को थोड़ा सा नियंत्रित करें। धनु राशि व्यक्तियों का आज दिन थोड़ा सा कमजोर है, लेकिन कल परसों दो दिन आपके बहुत अच्छे हैं। सायंकाल से यह दिन शुरू होगा और आज आप जो भी काम कर रहे हैं उसमें थोड़ा सा रुकावट सी आ सकती है या धन के अभाव में कार्य रुक सकता है, लेकिन यह कार्य परमानेंट बंद नहीं होगा, सिर्फ आज ही थोड़ा स्लो हो सकता है। आज आप जितना भी चिंतन कर रहे हैं थोड़ा सा नेगेटिव अधिक है, पॉजिटिव थोड़ा सा कम है और जो आप सोच रहे हैं वो घटित होना नहीं है, इसलिए आपके पास जो भी काम है उन कामों को करें, थोड़ा सा अपने आप को पॉजिटिव थिंकिंग में लेके आएँ और ऐसा करने से लाभ भी मिलेंगे, तनाव भी कम होगा। आज आपका दिन अच्छा रहे उसके लिए पीले रंग के वस्त्र पहनें। मकर राशि व्यक्तियों का बहुत अच्छा दिन है। आज देश विदेश से आपको खुशखबरी प्राप्त हो सकती है। यदि कहीं विदेश पढ़ने की प्लानिंग कर रहे हैं या कुछ ऐसे काम करने जा रहे हैं जो अपने शहर से बाहर के हैं, उन कामों में आपको सफलता बहुत जल्दी मिलेगी। और स्थायी संपत्ति का यदि कोई निर्णय ले रहे हैं तो आप अपनी माताजी को उसमें शामिल अवश्य करें, उनके माध्यम से आपका आज का कार्य सिद्ध होगा। आज के दिन को सफल बनाने के लिए थोड़ा सा दही खाकर जाएं। कुंभ राशि वाले व्यक्तियों के लिए आर्थिक पक्ष आज मजबूत रहेगा। पारिवारिक जीवन की दृष्टि से देखा जाए, कहीं परिवार में कोई बैठक होने वाली हो या मीटिंग कहीं कर रहे हो तो वहाँ आप अपने शब्दों का चयन थोड़ा सा सही रखें, बेहतर होगा। लेकिन कार्यालय के क्षेत्रों में या अपने जहाँ भी आप काम करते हैं वहाँ यदि जा रहे हैं या व्यवसाय कर रहे हैं तो उसमें आपको आकस्मिक अच्छी सफलताओं के योग बनते हैं। आज आपका दिन अच्छा रहे उसके लिए अपने गुरुदेव के मंत्र की या अपने इष्ट मंत्र की एक माला का जाप करके घर से बाहर जाएं। मित्रों, आज मेल हमें प्राप्त हुआ है संतोष खत्री जी का भोपाल से। आपने जॉब के संबंध में लिखा है, मुझे जॉब में कुछ परेशानी आ रही है, अधिकारी से आपका कुछ विवाद चल रहा है। हाँ, लिखा है अधिकारी आपको बुलाते हैं, जलील करते हैं, कुछ इस तरीके की परिस्थिति है।
तो थोड़ा सा मामला तो टफ है और संतोष जी अभी आपका टाइम मार्च तक थोड़ा सा टफ है, इसमें मन लगाकर काम करें। अधिकारी चाहे जो बोले उससे कुछ मतलब नहीं होता, क्योंकि हम नौकर होते हैं मालिक के। मालिक यदि इस तरह की कोई बात करता है तो हमें उसको गंभीरता से लेना चाहिए। बाकी आप भी नौकर हैं, वह भी नौकर हैं, आप छोटे हैं वो बड़ा है, इतना ही एक इसमें अंतर पड़ता है। तो कई लोग ईगोइस्टिक होते हैं, जिस तरीके से आपने लिखा है, वो अपनी बात के चक्कर में दूसरे को परेशान करते हैं। तो मुझे लग रहा है आपके अधिकारी दिसंबर का मुंह नहीं देख पाएंगे, तो तीन महीने तक आप थोड़ा सा धैर्य रखें। तीन महीने के बाद बहुत अच्छी सफलता मिलेगी। मालिक के प्रति वफादारी जितनी अच्छी होती है, ऊपर वाला उतनी ही अच्छी जिम्मेवारियाँ देता है। इस सूत्र को आप याद रखें और यही सूत्र ज़िंदगी में काम भी आएगा और आप सफल भी होंगे। ये अवश्य है कि आप सज्जन व्यक्ति हैं, काम अधिक करते हैं तो थोड़ी परेशानी होती है। और इसमें हनुमान जी के दर्शन करना, हनुमान चालीसा का पाठ करना आपके लिए बहुत अच्छा कार्य करेगा। मित्रों, ये बात चल रही है श्राद्ध पक्ष में हम विभिन्न प्रकार के लोगों को भोजन कराते हैं। आज हम बात करेंगे चींटियों को भोजन कराना। अभी आपने देखा मछलियों को भोजन कराने से क्या होता है, कुत्ते को भोजन कराने से क्या होता है, कौए को भोजन कराने से क्या होता है। आज बात है चींटियों को भोजन कराने की। चींटी एक ऐसा प्राणी है, आपने कई बार सुना होगा कि जब भी शनि चल रहे हैं चींटियों को शक्कर डालो। परिवार में कोई दुविधा या विपदा आ रही है तो चींटियों को चीनी डालो या चींटियों को कसार डालो या चींटियों को खांडसारी डालो, इस तरह की बातें होती हैं। तो उसी प्रकार से श्राद्ध पक्ष में भी जिस भूमि पर हम श्राद्ध कर रहे होते हैं उस भूमि की जो देवता होती है वो चींटी होती है। भूमि के अंदर रहने वाले जीव भूमि के देवता होते हैं, इसलिए कहा जाता है कि नागफन के ऊपर यह पृथ्वी टिकी हुई है। नाग इसके मूल देवता होते हैं, लेकिन नाग का मूल स्वरूप चींटियों के अंदर होता है। सबसे ज़्यादा सफाई कर्मी चींटी होती हैं, इसलिए चींटियों का विशेष महत्व होता है। और जब हम तर्पण करके पिंडदान करने के बाद उन्हीं का, बुजुर्गों का, पितरों का जो भोजन है जब हम चींटियों को कराते हैं तो हमें शुभ आशीर्वाद की प्राप्ति होती है और हम कभी भी बिना घर के नहीं मर पाते हैं। आपने देखा होगा कि लोगों के पास घर नहीं होते हैं, परेशान होते हैं, तो ऐसे समय में या तो चींटियों को भोजन कराना चाहिए या श्राद्ध पक्ष का भोजन चींटियों को अवश्य कराना चाहिए। मित्रों, आपने सरलता के बारे में सुना होगा कि कौन व्यक्ति कितना सरल है, कितना आसानी से लोगों से मिलता है। तो ये सरलता आसानी से नहीं आती है। एक तो सरलता संस्कार के माध्यम से प्राप्त होती है, दूसरी सरलता को सीखा जाता है। लगातार आप सरलता का नाटक करेंगे, कुछ दिन तक नाटक होगा, फिर वो आपके अंदर धीमे धीमे आना शुरू हो जाएगी और आप जा के देखेंगे दस बारह साल में आप स्वयं धीमे धीमे सरल होना शुरू हो जाते हैं। और सरलता को प्राप्त करने के लिए रामचरितमानस का पाठ से अच्छा कोई साधन नहीं होता है। और जब हम सरल होते हैं तो सौंदर्य अपने आप ही निखरने लगता है, और जब सौंदर्य निखरने लगता है तो बाकी सभी काम व्यक्ति आपको देखता है, सामने वाला भी प्रभावित होता है। कई बार आपने देखा होगा कि किसी व्यक्ति के साथ आप जाते हो, काम बन जाता है।
कई बार लोग बड़े बड़े गुरुओं को, संतों को घर में इसलिए बुलाते हैं कि वह सौम्य होते हैं, सज्जन होते हैं, उनके पैर पड़ते ही हमारे भाग्योदय होते हैं और घर की दुविधाएं दूर होती हैं। तो आप स्वयं सरल बने और दूसरे के लिए लाभकारी हों। निश्चित रूप से आज का सुविचार यही बहुत अच्छा है। मित्रों, आज इतना ही। यदि आप भी हमसे कुछ प्रश्न पूछना चाहते हैं तो हमसे प्रश्न पूछ सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है astrology with Acharya Rajesh at Gmail dot com. अब आप हमें आज्ञा दीजिए, कल पुनः भेंट होगी, तब तक के लिए नमस्कार।
Subscribe our YouTube channel and all notifications on your mail. Press the bell icon on YouTube app and never miss any update.